Good evening students, this is Parvez Khan, this is I Z study circle. Dear students, एक बार मैं फिर हाजिर हूं आपके सामने एक नया चैप्टर लेकर, और ये चैप्टर टेंथ क्लास के लिए बेनिफिशियल है as well as ninth class के लिए भी बेनिफिशियल है। तो सबसे पहले हम MODALS की जो बात कर रहे हैं इस वीडियो के अंदर, तो MODALS को हम देखते हैं कि MODALS होती कौन-कौन सी हैं। तो देखिए ये आ, हमारा शैल मॉडल वर्ब है, ये विल है, शुड है, वुड है, कैन है, नीड है, ठीक है। इसी तरह से कुड है, मे है, माइट है, ठीक है। ये सब MODALS हैं। और इसके बाद है मस्ट, और मस्ट के बाद आउट टू और use to, has to, have to, had to. तो स्टूडेंट्स अब देखना यह है कि इन MODALS का यूज़ कहाँ कहाँ पे होता है। तो ये जो आ, मैं आपको एक्सरसाइज कराने से पहले लिस्ट ये दिखा रहा हूँ, इसका पर्पज़ ये है ताकि आपको ब्रीफ थोड़ा सा ये पता चल जाए कि हम किस मॉडल का यूज़ किस कंडीशन में करते हैं, ठीक है। देखिए सबसे पहले शैल का यूज़ देखिए, शैल का यूज़ कहाँ कहाँ पे होता है, सिंपल फ्यूचर में होता है। और ये देखिए पूरा यूज़ लिखा हुआ है। जब हम अभी एक्सरसाइज में इनका यूज़ करेंगे ना, तो आप फिर इसमें मैच कर सकते हैं कि क्या यू, क्या ये यूज़ करेक्ट है या इनकरेक्ट है, ठीक है। तो देखिए शैल का यूज़ लिखा हुआ है, विल का यूज़ लिखा हुआ है, शुड का यूज़ लिखा हुआ है, वुड का यूज़ लिखा हुआ है, कैन का लिखा हुआ है, नीड का लिखा हुआ है, कुड है, मे है, माइट है, मस्ट है। इस लिस्ट को आप अच्छी तरह से देख लीजिए तो MODALS को आपको जो है यूज़ करने में आसानी होगी, ईजी हो जाएगा आपके लिए। तो आइए चलते हैं, अब हम इसको एक्सरसाइज के थ्रू सॉल्व करते हैं, कैसे इसका जो है, कैसे इसको यूज़ करना है MODALS को। अब देखिए यहाँ पर ये एक पैराग्राफ है आपके सामने, ठीक है, fill in the blanks with appropriate modals, ठीक है। अब आप पहले इसको पूरा पढ़ लीजिएगा, जब आपके सामने पैराग्राफ आए तो सबसे पहले आप पूरा पढ़ लीजिएगा, जो ब्लैंक है उसमें फिर आप गैस करना है, आपके सामने ऑप्शन भी होंगे, ठीक है, कि कौन सा हमें फिलअप करना है। तो सबसे पहले आप इसको पूरा पढ़ेंगे, तो आप पूरा पढ़ लीजिए, how long, और ये ऑप्शंस भी लिखे हुए हैं ए पोर्शन में, बी में a person wait a wait on a hungry stomach, तो ये पूरा पैराग्राफ पढ़ लीजिए। अब देखिए पढ़ने के बाद how long, अब जब हम पहला वाला फर्स्ट ये देखते हैं ए में क्या हमें भरना है, तो हमें चार ऑप्शन दिए हुए हैं यहाँ पे, कैन दिया हुआ है, शैल दिया हुआ है, शुड दिया हुआ है, विल दिया हुआ है, ठीक है। तो how long ए, अब क्या भरना है, और या बी में, बी में क्या भरना है, बी में भी हमें ऑप्शन दिया हुआ है शुड, will, would, can. तो ये देखिए सबसे पहले आ, हम ये देखें कि बात किसमें हो रही है। तो ये जो बात चल रही है पैराग्राफ को पढ़ने से ऐसा लग रहा है प्रेजेंट में बात हो रही है। How long यानी कितने देर तक, लॉन्ग तो शैल फ्यूचर में तो नहीं होगा, ठीक है। शुड चाहिए, विल ये भी फ्यूचर जा रहा है, ये भी फ्यूचर जा रहा है, तो ये कट जाएगा, ये शुड भी कट जाएगा, तो यहाँ कैन आएगा, how long can, ठीक है, कितनी देर तक, और यहाँ आएगा कैन और यहाँ आएगा शुड, ठीक है। Should a person wait on a hungry stomach, यानी कितनी देर तक या एक आदमी को भूखे पेट रहना चाहिए, ठीक है। अब आगे this thought constantly, this thought यानी ये जो विचार है constantly come to an impoverished man, impoverished कहते हैं गरीब, पुअर मैन जो होता है, तो ये जो थॉट है कॉन्स्टेंटली निरंतर, come to an impoverished man. अब यहाँ पे मे दिया हुआ है, कैन दिया हुआ है, विल दिया हुआ है, शुड दिया हुआ है। तो देखिए विल आएगा, कॉन्स्टेंटली निरंतर आएगा गरीब आदमी के, ये जो, अ, ये थॉट है ये निरंतर आएगा, तो आएगा नहीं बल्कि आ सकता है, ठीक है। जब आ सकता है तो इसमें क्या करेंगे हम, विल नहीं आएगा, शुड आना चाहिए, नहीं शुड भी नहीं आएगा, बल्कि आ सकता है। तो कैन पॉसिबिलिटी, कैन का यूज होता है, आप पीछे लिस्ट में जाके देखेंगे जहां पे हंड्रेड परसेंट पॉसिबिलिटी होती है वहां कैन का यूज होता है, लेकिन यहाँ तो हर गरीब आदमी के दिमाग में ये बात, अ, यानी ये थॉट नहीं आएगा, बल्कि यहाँ पे मे। देखिए कैन का यूज होता है जहां कोई काम हंड्रेड परसेंट होने वाला हो पॉसिबिलिटी के लिए, और मे का यूज़ होता है फिफ्टी परसेंट उस काम की पॉसिबिलिटी हो, और माइट का यूज़ होता है जहाँ पे वो काम बहुत, अ, कम पॉसिबिलिटी हो, ठीक है। कैन के और भी यूजेस हैं, आप लिस्ट में देख सकते हैं कि कैन के यूजेस क्या हैं, एबिलिटी, एबिलिटी के लिए हैं और स्ट्रॉन्ग पॉसिबिलिटी के लिए हैं, परमिशन के लिए भी होता है इनफॉर्मल, ठीक है। आप लिस्ट देखेंगे तो पता चल जाएगा। तो यहाँ पर आएगा मे। अब अगला वाला, to an impoverished man who wait till his unemployment days are over. तो यहाँ पे क्या होगा, हु यानी जो के, वेट इंतजार करता है, क्या, have to, has to, had to, will have to. तो यहाँ पे क्या आएगा, अब देखिए प्रेजेंट में जब हम किसी चीज़ पे स्ट्रेस देते हैं तो हैव टू या हैज टू का यूज होता है, और पास्ट में हैड टू का जब किसी चीज़ पे स्ट्रेस देते हैं कि ये काम तुमको करना ही था, तो had to, you had to do this work, ये काम तुमको करना ही है, ठीक है। है, हैज टू, हैव टू यानी you have to do this work, कहते नहीं है कि यू हैव टू कम, आपको आना ही है, students you have to come, uh, to school tomorrow, आपको कल स्कूल आना ही है। तो इस तरह से हम यूज करते हैं। तो हैव टू का यूज आपको पता है कि हैव का यूज कहाँ होता है, वो आई वी यू के साथ होता है। तो यहाँ हम हु की बात कर रहे हैं और प्रेजेंट में बात चल रही है, तो यहाँ पे हैज टू का यूज होगा, ठीक है स्टूडेंट्स। अब इसके बाद हम देखते हैं कि अगला वाला जो पोर्शन है ई वाला, डी के बाद ई वाला, कि I never get two full meals. तो कौन, shall, can, has to, should. Has to का तो कोई सवाल ही नहीं है, ठीक है। Should, should I never get two full meals, क्या मुझे कभी नहीं दो खाने, अ, यानी कि मिलेंगे, मिलने चाहिए, नहीं। Can I, can I never get two full meals, तो ये फ्यूचर में जा रहा है तो फ्यूचर आएगा इसमें, shall I never get two full meals, ठीक है। क्या मैं कभी दो खाने, मुझे दो वक्त का खाना नहीं मिल पाएगा या हासिल होगा, तो यहाँ शैल का यूज होगा। ऑक्यूपाइज हिज थॉट बॉक्स, ठीक है। अब he not even get a chance ever to come out of this vicious circle of poverty, यानी यहाँ पे not even get a chance. अब देखिए मे आएगा, माइट आएगा, कैन आएगा, कुड आएगा, किसी बात के होने की पॉसिबिलिटी हो रही है यहाँ पे, और get, even get a chance, बहुत कम चांसेस हैं उस काम के होने के, तो यहाँ पे माइट आएगा स्टूडेंट्स। तो ये आपकी एक एक्सरसाइज हो गई। आइए चलते हैं अगली एक्सरसाइज पे। अब देखिए स्टूडेंट्स ये वाला पैराग्राफ देखते हैं, ये दूसरी वाली एक्सरसाइज है। On the annual day celebration, celebrations the principal delivered a lecture. अब स-, अ, एनुअल डे सेलिब्रेशन था, उस पर प्रिंसिपल ने लेक्चर डिलीवर किया, और क्या लेक्चर डिलीवर किया, good evening children, you all be the future policy makers. अब इस सेंटेंस से पता चल रहा है कि प्रिंसिपल ने जो भी बात कही है वो फ्यूचर के लिए कही है, और इसमें लिख भी रहा है। तो देखिए इसमें क्या आएगा, will be, would be, can be, should be, ठीक है। तो इसमें आएगा will be, you will all will be the future policy makers, hence you obey your teachers.
तो देखिए जहां पे यहाँ पे क्या आएगा, बी वाले में ऑबे, तो shall obey your teacher, ought to obey your teacher, should और कैन, ये यहाँ पे आएगा आउट टू। जहां पे मोरल ड्यूटी हमें पूरी करनी होती है या मोरल ड्यूटी के बारे में हमें बताया जाता है, वहां पे आउट टू का यूज होता है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। अब अगले वाले में डियर स्टूडेंट्स तीसरा जो है इसमें क्या कह रहे हैं, you always try to win over the confidence of your superiors, यानी आपको क्या करना है, आपको हमेशा कोशिश करनी है, अ, क्या करने की, विन करने की, अ, अपने सुपेरियर्स के कॉन्फिडेंस को विन करने की। तो सी है तो should, would, may, has to, तो इसमें क्या आएगा डियर स्टूडेंट्स, इसमें आएगा सी वाले में हम जो भरेंगे सी वाले में वो शुड, शुड आएगा। देखिए इसमें क्या हो जाएगा डियर स्टूडेंट्स, इसमें सी वाले में हो जाएगा should, you should always try to win over the confidence of your superiors. अब अगला, you must not leave any stone unturned and you not worry about the result. Not worry आपने देखा होगा, इसमें क्या आएगा, नीड, जरूरत, नीड not worry, आपको जरूरत नहीं है रिजल्ट के बारे में फिक्र करने की, ऐसा हम कहते रहते हैं, इसलिए इसमें नीड आएगा, ठीक है। अब अगला वाला, ई वाला देखिए, अब अगले में क्या होगा, take a pledge that you obey and respect your elders. अब यहाँ प्लेज की बात हो रही है तो प्लेज में क्या करेंगे, शुड, मे, कैन, माइट। तो स्टूडेंट्स देखिए इसमें ई वाले में ऑप्शन जो दिया हुआ है शुड, मे, कैन, माइट, तो ना तो मे आएगा, ना कैन आएगा, ना माइट आएगा और ना ही शुड आएगा, ये गलत दिया हुआ है। इसमें ना शैल आएगा, देखिए ई वाले में शैल आएगा। क्यों आएगा शैल? देखिए यहां पर शैल का जो यूज होता है आई और वी के साथ फ्यूचर में होता है, ठीक है, लेकिन जब फर्म डिटर्मिनेशन होता है तो ये यूज अपोजिट हो जाता है। आई और वी के साथ विल का यूज होता है और बाकी ही, अ, शी और यू के साथ शैल का यूज हो जाता है। जैसे आपने स-, पढ़ा होगा I will kill you, अब यहाँ यूज अपोजिट हो गया, ठीक है। इसी तरह से अब यहाँ प्लेज लिया जा रहा है, किसी चीज को करने के बारे में फर्म डिटर्मिनेशन किया जा रहा है, तो इसलिए यहाँ पर यूज होगा शैल का, ठीक है। यहाँ पे यूज होगा शुड की जगह शैल आएगा इसमें, ठीक है। ये गलत दिया हुआ है, यहाँ आंसर में ठीक दिया हुआ है, ये शैल आएगा। अब अगले आगे चलते हैं, योर एल्डर्स, ठीक है, you take whatever stream you like but excel in the path chosen. तो you can, you can take whatever, you may take, तो इसमें आएगा माइट, वुड, इसमें मे आएगा, ठीक है। You may take whatever stream, यानी जो भी चाहे आप स्ट्रीम ले सकते हैं, लेकिन उसमें जो भी आप पाथ को चूज करेंगे उसमें आपको एक्सेल करना होगा, ठीक है स्टूडेंट्स। ये दो एक्सरसाइजेज हो गई। आइए चलिए तीसरी एक्सरसाइज देखते हैं। देखिए जो अब वो एक्सरसाइज के पार्ट थे, पहली एक्सरसाइज के दो पार्ट थे, अब ये दूसरी एक्सरसाइज है और इसमें जो यूज किया है स्टूडेंट्स, इसमें हैव टू और हैज टू और हैड टू का यूज किया है। कोई भी काम मुझे करना है, I have to do this work, ये काम मुझे करना है, ठीक है। He has to do this work, उसे ये काम करना है। I had to do this that work, वो काम मुझे करना था। तो हैज टू का यूज सिंगुलर के साथ प्रेजेंट में होता है, हैव टू का यूज सिंगुलर, प्लूरल के साथ प्रेजेंट में होता है, और हैड टू का यूज किसी काम पे जब हम स्ट्रेस देते हैं, जोर देते हैं, एम्फेसिस करते हैं, तो वो पास्ट में होता है, जैसे अभी मैंने आपको एग्जाम्पल दिए, ठीक है। तो इसी तरह से हैज टू, हैव टू और हैड टू का यूज करते हुए इस वाली एक्सरसाइज को करना है। अब देखिए, Prachi work hard as one week is left for her C A final examination. अब इन तीनों में से हैव टू आएगा, हैज टू आएगा और हैड टू आएगा। तो अब प्राची है सिंगुलर, तो इसमें क्या आएगा, हैज़ टू आएगा इसमें, ठीक है। प्रेजेंट की बात होती है कि प्राची को जो है हार्ड वर्क करना है, ठीक है, as one week is left, क्योंकि एक हफ्ता बचा हुआ है सीए फाइनल एग्जाम एग्जामिनेशन में, ठीक है, इसलिए यहाँ पे हैज़ टू आएगा। अब आगे देखिए, we borrow money as there was lack of funds, तो यानी कि अब यहाँ देखिए इससे पता चला वॉज, ये चला गया पास्ट में सेंटेंस, इसको देखना है, जब पास्ट में चला गया तो यहाँ पे आएगा हैड टू, ठीक है। कैन शुड वुड तो पहले ही नहीं आएगा इसमें, पहले से ही यानी कि ऊपर ही दिया हुआ है कि हैज़ टू और हैव टू का यूज करना है, ठीक है। तो वॉज आ गया तो हैड टू, इस तरह से हम पता लगा लेंगे। अब आगे देखिए, all the children of class tenth will go to the principal office to collect their mark sheets, तो all the children of class tenth will, अब क्या करेंगे इसमें हम विल हैव टू जाएंगे, उनको जाना होगा, ठीक है, तो विल हैव टू आ जाएगा, ठीक है। इसके बाद nowadays the women have dual responsibilities as they work at home and office as well, तो उनकी डुअल रिस्पॉन्सिबिलिटीज है, आजकल प्रेजेंट की बात हो रही है, एज दे हैव टू आएगा इसमें, ठीक है, हैव टू आएगा कि दे हैव टू वर्क, उनको घर पे भी काम करना है और ऑफिस में भी। अब ई वाला देख लीजिए, the government give up as Anna Hazare was, अब देखिए वॉज आ गया, फिर पास्ट में चला गया टेंस, तो यहाँ पे हैड टू आ जाएगा, ठीक है। अब आगे देखिए राकेश वर्क हार्ड, तो यहाँ सिंगुलर की बात हो रही है तो हैज टू आ जाएगा इसमें, ठीक है, प्रेजेंट में सिंगुलर की बात हो रही है, हैज टू का यूज होगा। अब आगे देखिए, Kartik help his mother as all their servants were on leave, तो देखिए कार्तिक, अब वर आ गया, तो ये वर जो है पास्ट का इंडिकेशन है, तो यहाँ पे हैड टू आ जाएगा, ठीक है students. Garima go to market to buy the grocery as the guest are arriving now, तो गरिमा सिंगुलर है इसलिए यहाँ पे हैज टू का यूज होगा। द मैसन्स, मैसन जो है राजमिस्त्री जो काम करने वाले होते हैं, यानी बिल्डिंग बनाने वाले, उनको मैसन कहते हैं। तो कंप्लीट द कंस्ट्रक्शन टुडे, तो यहाँ पे एक से ज्यादा है, मोर देन वन पर्सन, तो यहाँ पे हैव टू का यूज होगा। इस तरह से ये यूज होगा स्टूडेंट्स। तो देखिए ये वाला जो portion है, तीसरी वाली एक्सरसाइज देखिए, fill in the blanks with appropriate modals. तो राम के बारे में कोई बात बताई जा रही है, तो Ram keep his word as he repay all his loan, ठीक है। तो यहाँ पे should has to will may, will नहीं आएगा, मे नहीं आएगा क्योंकि फ्यूचर की बात नहीं हो रही है, मे भी नहीं आएगा, ठीक है, इसमें शुड आएगा। Ram should keep his words as he repay all his loan, तो हैज टू आएगा इसमें, as he has to repay, ठीक है, उसको अपना लोन जो है वो चुकाना है, स्ट्रेस दिया जा रहा है, ठीक है। अब ही बी सेवनटीन नेक्स्ट वीक, तो नेक्स्ट वीक की बात हो रही है, तो देखिए अब क्या होगा, शुड भी नहीं होगा इसमें, सी में शुड भी तो होगा नहीं कि होना चाहिए उसको अगले, बल्कि क्या होगा, हैज टू भी नहीं होगा, विल होगा, विल बी नेक्स्ट वीक क्या हो जाएगा, वो सत्रह साल का हो जाएगा। I am certain that you see that, तो आगे देखिए ये डी वाला जो है, तो डी वाले में क्या होगा, दैट यू विल सी, तो इसमें आएगा विल, फ्यूचर में की बात हो रही है, तो डी वाले में आएगा will. You will see that how successful he has accomplished his mission, किस तरह से वो अपने मिशन को अकम्प्लिश करता है, पूरा करता है। अब ई वाले में स्टार्ट हो रहा है ही लिव लॉन्ग, तो मे का एक यूज होता है जब हम किसी को दुआ देते हैं तो उसमें मे का यूज होता है, तो मे, तो इसमें आएगा ई वाले में मे आएगा, ई वाले में मे, ये दुआ दी जा रही है, ठीक है, मे ही लिव लॉन्ग। अब यू नीड नॉट वरी, तुम्हें फिक्रमंद होने की जरूरत नहीं है, तो यहाँ पे आएगा एफ वाले में नीड, इसमें आएगा नीड, ठीक है। इस तरह से आपकी तीसरी एक्सरसाइज कंप्लीट हो गई।
तो आइए चौथी वाली एक्सरसाइज देखते हैं। देखिए a person with a fragile ego, अभी एक पर्सन की बात चल रही है, फ्रेजाइल ईगो जो नाजुक मिजाज होता है उसके बारे में बात चल रही है। तो टेक, अब देखिए वुड है, हैव है, मे है और कैन है। तो देखिए हैव तो आएगा ही नहीं, क्योंकि हैव जो आता है प्रेजेंट परफेक्ट में यूज होगा, इसके साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म यूज होगी, तो टेकन होना चाहिए, तो हैव नहीं आएगा। अब मे ले सकता है, एनीथिंग यूज से पर्सनली ले सकता है नहीं बल्कि लेगा, तो यहाँ पे वुड, ठीक है, इसमें वुड का यूज होगा, इसमें वुड का यूज होगा, ना कैन का होगा ना मे का होगा। अब अगला वाला they not only be a hard time ahead, तो इसमें बी में क्या होगा, वुड, हैव, मे, कैन, मतलब जो, अ, इस तरह के पर्सन होते हैं दे नॉट ओनली का, दूसरे वाले में they not only be a hard time ahead, तो, अ, यहाँ पे कुछ उनके पास होगा, जब उनके पास कुछ होगा तो वुड नहीं आएगा, मे नहीं आएगा, कैन नहीं आएगा, बल्कि have. They not only have a hard time ahead but, अब आप सोचिए सी में क्या आएगा, ऑल्सो फील इंसल्टेड, तो ऑल्सो फील इंसल्टेड में वुड, हैव, मे, कैन। तो आप देखिए इसमें क्या होगा, तो इसमें सोचिए इसमें क्या आएगा, इसमें आएगा but may also feel insulted, ठीक है, क्योंकि वो इंसल्टेड फील कर सकते हैं। तो इसमें क्या होगा, सी वाले में मे आ जाएगा, कैन नहीं आएगा, हैव नहीं आएगा, वुड नहीं आएगा। अब देखिए डी वाला देखिए, अ, they get hurt in return, ठीक है, वो इसके बदले में हर्ट भी कर सकते हैं, तो डी, डी में would, uh, they would get hurt, they have get hurt, they may, they can get hurt. तो यानी कि यहाँ पर जो चांसेस हैं, अ, डी वाले में, तो वो हन-, यानी कि हंड्रेड परसेंट इस बात पे उन्हें गुस्सा आ जाता है, तो वो आपको हर्ट कर सकते हैं। तो they can, they can get hurt in return. अब अगला है दे, ई वाला जो है, ई वाला, तो इसमें क्या करना, इंजर अदर्स, तो इसमें क्या है, ई में हैव, मे, कैन, तो ई वाले में भी कैन ही आएगा, ई वाले में भी कैन का ही यूज होगा, और दूसरों को वो घायल कर सकते हैं, हर्ट, हर्ट कर सकते हैं, चोट पहुंचा सकते हैं, घायल कर सकते हैं। They are called sadist who certainly mar others reputation, तो इन तीनों में कैन ही आएगा, ठीक है स्टूडेंट्स, इन तीनों में कैन ही आएगा, एफ वाले में भी कैन आएगा। एक्सरसाइज फाइव देखिए, in India the death toll due to road accidents, तो इंडिया के बारे में डेथ टोल के बारे में बताया जा रहा है। In accidents a increased drastically, increased, could increase, बढ़, बात की पास्ट की बात हो रही है, नहीं पास्ट की नहीं बल्कि मस्ट शुड भी नहीं, प्रेजेंट की बात हो रही है। वर्ब की थर्ड फॉर्म यहाँ पे है हैज इंक्रीज्ड ड्रास्टिकली, यानी कि जो डेथ, अ, टोल है वो इंडिया में बढ़ चुका है। Most of them have been averted, तो इसमें क्या होगा, हैव बीन एवर्टेड में कुड आ जाएगा, यहाँ पे कुड हैव बीन एवर्टेड, तो इसमें कुड का यूज होगा, ठीक है। और तीसरा wider road awareness among road users, यानी जो रोड यूजर्स हैं उनके लिए क्या होना चाहिए, अवेयरनेस होनी चाहिए। तो C ought to have may और कैन। तो देखिए ये एक मोरल ड्यूटी है कि wider road awareness among road users, road users की ये ड्यूटी है, मोरल ड्यूटी है कि वो अवेयर हों रोड को किस तरह से यूज़ किया जाना है। तो इसमें क्या होगा, आउट टू का यूज़ होगा, आउट टू का, सी में आउट टू को, आउट टू का यूज़ होगा, ठीक है। इसके बाद Separate lanes for heavy vehicles, तो अब इसमें क्या होगा, सेपरेट लेन्स बनानी चाहिए हैवी व्हीकल्स के लिए, तो वुड, हैव, शुड, कैन। इसमें यानी सेपरेट लेन जो है डी वाला, डी वाले में क्या करेंगे, वुड होगा, हैव होगा, शुड होगा और कैन होगा। तो इसमें क्या होगा, शुड, यानी सेपरेट लेन जो है वो उसके लिए बनानी चाहिए, तो इसमें आ जाएगा डी वाले में शुड आ जाएगा। अब more stringent laws be enforced while issuing licence, यानी जो कानून है वो उनके ऊपर जो है लाइसेंस इशूइंग करने के दौरान वो कानून उनके ऊपर होने चाहिए। कौन से होने चाहिए, E must, have, may, can. तो देखिए यहाँ पे हैव नहीं होगा बल्कि मस्ट, ज़रूरी है कानून को उनके ऊपर लगाना, कानूनों के बारे में उनको इंफॉर्मेशन देना, ठीक है, कानूनों के बारे में उनको इंफॉर्मेशन देना। अब आगे क्या है, ई के बाद if we do not follow this the degrading society like ours fail the next day. तो यहाँ पे क्या है, यहाँ तो सीधी सीधी बात आ रही है, विल आ जाएगा, will fail the next day. तो यहाँ पर ये थर्ड वाला आ जाएगा स्टूडेंट्स। ये आपकी पांचवी एक्सरसाइज पूरी हो गई। आइए अब छठी एक्सरसाइज देखते हैं स्टूडेंट्स। अब देखिए ये सिक्स वाली एक्सरसाइज देखते हैं, cross border terrorism increase if there is no check, no check now. अब देखिए कोई भी काम यहाँ पर अगर उसको चेक नहीं किया गया तो क्या होगा, इंक्रीज होगा, इंक्रीज होगा, हो सकता है नहीं बल्कि डेफिनेटली इंक्रीज होगा। तो इसलिए इसमें क्या आएगा, इसमें विल आएगा। Cross border terrorism will increase if there is no check now. The prime cause, जो प्राइम कॉज है, जो असल वजह है, is anybody, anybody who enters the state illegally, तो क्या होना चाहिए, be be permitted to stay. तो इलीगली कोई आ रहा है तो इसमें क्या, would, have, may, should not. तो शुड नॉट बी, उसको जो है ना शुड नॉट बी, यहाँ पे आएगा should not be permitted to stay, उसको जो है इलीगली परमिशन नहीं देनी चाहिए स्टे की, ठीक है। A government C undertake strong measures, तो सी में क्या, वुड, शुड, मे, कैन। अब इसमें जो है हम क्या करेंगे, सी में शुड आएगा, a government should undertake strong measures so that this act could be prevented. I hope the terrorist, तो सी वाले में शुड आ जाएगा, और जो है डी वाले में आ, इसमें क्या आएगा, I hope the terrorist, D वाले में वुड आ जाएगा, वुड, ये रहा वुड। और इसके बाद kill the sin and not the sinner, hence the terrorist, E वाला, ई वाले में देखिए, ई वाले में क्या आएगा, ई वाले में हमें फिलअप करना है शुड को ही, ठीक है, शुड ही फिलअप करना है। और इसके बाद जो है एफ वाला last, rather they to be rehabilitated, तो ऑट आ जाएगा, ऑट टू बी, एफ आ जाएगा इसमें, आ, ये आ जाएगा सेकंड वाला ऑट। ओके स्टूडेंट्स, अब देखिए ये वाला जो है फ्रॉग और नाइटिंगेल के बीच में ये बातचीत चल रही है। तो फ्रॉग ने कहा you practice for longer hours as it will make your voice grow stronger. तो यहाँ क्या आएगा, यहाँ पे मस्ट आएगा, मस्ट, क्योंकि PRACTICE, यू मस्ट PRACTICE, ठीक है ना स्टूडेंट्स, यहाँ पे मस्ट आएगा। इसके जवाब में नाइटिंगेल ने क्या कहा, but I as the weather is bad, तो क्या करिए, I can't, I can not as the weather is bad, यहाँ पे कैन नॉट यूज होगा, ठीक है, यहाँ ऑप्शन भी नहीं दिए हुए हैं और इसी तरह से आपके एग्जाम में आएगा। If you don't then you, तो अब क्या लॉस योर ऑडियंस। अब देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है कि पास, आ, फ्यूचर में जा रहा है सेंटेंस और फ्यूचर में जाके यहाँ फ-, यानी कि ऐसा हो ही जाएगा, ठीक है। मैंने बताया था कि फ्यूचर में जब सेंटेंस जाए और कोई काम हम ऐसा हो ही जाएगा फ्यूचर में, तो उसमें जो यूज़ होता है विल और शैल का वो अपोजिट हो जाता है, ठीक है। तो इसी तरह से यू शैल आएगा यहाँ पे, यू शैल, ठीक है। इसी तरह से you to make them happier, तो अब ऑडियंस को, अ, यानी कि हैप्पियर करने की ये इसकी मोरल ड्यूटी है नाइटेंगल की, तो यू ऑट टू आएगा यहाँ, ऑट टू मोरल ड्यूटी में मैंने बताया था आपको ऑट टू का यूज़ होता है, ऑट टू आएगा। और इसके बाद, अ, Nightingale, no I am leaving your bingle bong jungle right now, I not sing at any cost. अब ये इसने फर्म डिटर्मिनेशन कर लिया नाइटेंगल ने, इसलिए यहाँ वुड आएगा, I would not sing at any cost. और ये लास्ट वाला यू डेयर नॉट और else I will kill you, यहाँ पे डेयर आएगा। डियर स्टूडेंट्स काफ़ी डिफिकल्ट है ये, लेकिन PRACTICE आप जब करेंगे तो ये ईजी हो जाएंगी इंशाल्लाह। अब ये एक्सरसाइज 8 में किंशुक और डॉक्टर अनिल की आपस में बातचीत चल रही है। तो doctor I am not feeling well, Kinshuk कहता है doctor I am not feeling well, you please issue me a medical certificate. तो देखिए कुड का जो यूज़ होता है इसका आंसर कुड है, और कुड का यूज़ पोलाइट रिक्वेस्ट के लिए किया जाता है। तो पोलाइट रिक्वेस्ट हो रही है, could you please issue me a medical certificate, ठीक है। इसके बाद डॉक्टर अनिल का answer yes certainly I if you tell me your ailment, तो क्या हाँ मैं दे दूंगा आपको, I will, तो ये कह रहा है कि मैं दे दूंगा आपको, if you can, can use होगा यहाँ, can tell me your ailment, ठीक है। तो आज हम आगे चलें, किंशुक सर आई डी में गो टू शिमला, तो यहाँ नीड टू ज़रूरत है, नीड टू आएगा यहाँ पर। और इसके बाद जो है आगे देखिए ई वाले में देखेंगे हम, नीड, नीड टू के बाद, अ, डी के बाद E, in that case I can not, I can't, यानी कि अगर ऐसा है तो मैं ये नहीं कर सकता। और इसके बाद एफ में मे आ जाएगा, यू मे लीव, यानी आप जा सकते हैं, आप यहाँ से जा सकते हैं। तो स्टूडेंट्स अब ये एक्सरसाइज 9 देखते हैं। देखिए प्राची और रश्मि की बातचीत चल रही है और यहाँ पे सबसे पहले ए ही ब्लैंक स्पेस दे दिया, I remind you that tomorrow we, तो यहाँ should, should I remind you that tomorrow. देखिए ये जो PRACTICE आप कर रहे हैं ना, इससे मैं ये नहीं कह रहा आप 100% इसको कर लेंगे, MODALS को आइडेंटिफाई कर लेंगे, लेकिन 50 और 60% ये होप है और एक्सपेक्टेशन है, उम्मीद है कि आप इसको कर सकते हैं अगर ये PRACTICE करेंगे तो। तो should I remind you that tomorrow we have to, हमें जाना है, जैसा कि मैंने आपको बताया था प्रेजेंट में कोई काम करना है हमें और प्लूरल यहाँ पे सब्जेक्ट होगा तो हम हैव टू का यूज़ करेंगे। We have to go for a movie. तो रश्मि क्या कहती है, नो यू नीड नॉट, नहीं तुम्हें इसकी ज़रूरत नहीं है, नीड नॉट तुम्हें इसकी ज़रूरत नहीं है। I ask need not, I I ask, तुम्हें तुम्हें इसकी जरूरत नहीं है, I ask Namrata to remind me, तो डी में क्या, I shall ask, I shall ask Namrata to remind me. Prachi क्या कह रही है, क्या कह रही है प्राची, कह रही है I would be happy, I would be happy. और इसके बाद Rashmi okay, I would certainly, तो इसमें भी वुड आएगा, इसमें भी वुड आएगा, यहाँ शैल आ गया, यहाँ नीड नॉट आ गया और यहाँ पे हैव टू आ गया और ये शुड आ गया। आइए चलिए टेंथ एक्सरसाइज देखते हैं हम। हैं वेदांत और उसकी मॉम का आपस में कन्वर्सेशन चल रहा है, बातचीत चल रही है। तो मॉम क्या कहती है, मॉम यानी कि वेदांत कह रहा है अपनी मॉम से परमिशन ले रहा है ये, I go for a picnic tomorrow with my friends. अब देखिए जैसे हम आ, मैंने बताया था कैन का और मे का यूज जो होता है ये इनफॉर्मल है, रिलेटिव्स में इनफॉर्मल यूज कैन का होता है। तो कैन, अब यहाँ पे कैन आएगा, can mom, can I go for a picnic tomorrow with my friends. तो मॉम क्या कह रही है, यस यू कैन, आंसर भी कैन में ही दे रही है, यू कैन, हाँ तुम जा सकते हो कि you can, but you should be very careful to carry your water bottle, तो यहाँ शुड आ जाएगा, ठीक है। इसके बाद माँ, वेदांत क्या कहता है, माँ आई सर्टेनली डू दैट, यानी ये जरूर करेगा, ऐसा ये जरूर करेगा, तो विल आ जाएगा यहाँ पे, I will certainly do that. Mom क्या कह रही है, I am little perturbed about your health, तो ई में क्या आएगा, कुड यू, अब ये इससे पोलाइट रिक्वेस्ट कर रही है, could you carry your mobile in case I need to, तो इसमें क्या आएगा, आई नीड टू आएगा, इसमें नीड टू यानी मुझे जरूरत पड़ सकती है कम्युनिकेट विद योर टीचर। तो इस तरह से ये टेंथ एक्सरसाइज हो गई। अब आइए इलेवन वाली देखते हैं। अब देखिए ये ग्यारहवीं एक्सरसाइज है, fill in the blanks with the appropriate modal. Mohan is not keeping well nowadays, ठीक है। अब क्या, he see the doctor immediately, तो ही सी यानी ही मस्ट सी, उसको जरूर जाना है डॉक्टर को दिखाने के लिए फौरन। He get well unless he visits a doctor, यानी कि वो अच्छा नहीं होगा, अनलेस नेगेटिव में जा रहा है तो इसलिए कांट या विल नॉट दोनों आ सकते हैं इसमें, कैन नॉट वो अच्छा नहीं हो सकता या वो अच्छा नहीं होगा, ठीक है। इसके बाद he be suffering from viral fever, तो ही मे आ जाएगा यहाँ पे, he may be suffering from viral fever. इसके बाद क्या है, he should take proper medicine and rest less, तो यहाँ पे शुड आ जाएगा, ही शुड टेक यानी कि उसको लेनी चाहिए प्रॉपर तरीके से medicine and rest lest. Student जहां भी लेस्ट आ जाए उसके जस्ट आफ्टर जो है वो शुड ही आएगा, तो यहाँ पे शुड आएगा, ये हमेशा याद रखिएगा, ये पक्का रूल है कि लेस्ट के बाद फौरन जब यानी ब्लैंक स्पेस होगा और ऐसा सेंस बनेगा तो शुड ही आएगा उसमें। और इसके बाद it may affect not only his health but studies also, तो यहाँ पे क्या आएगा, में आ जाएगा। तो इस तरह से ये आपकी इलेवन एक्सरसाइजेज हो गई MODALS की। डियर स्टूडेंट्स, इनको करने से आपको काफ़ी फायदा होगा और काफ़ी हद तक आप पेपर को सॉल्व कर सकते हैं। Okay, good bye.